Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं क्लास सेवन का चैप्टर नंबर फिफ्थ। तो चलिए बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं। वनस्पति किसे कहा जाता है? वनस्पति किसे कहा जाता है? तो वनस्पति किसे कहा जाता है? भौगोलिक परिवेश में स्थित वृक्ष, छोटे पौधे, लताएं, झाड़ियां, घास, काई आदि को सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है? वनस्पति कहा जाता है। चलिए, और इसमें देखिए विश्व में विभिन्न भागों में अलग-अलग जलवायु होती है, अलग मिट्टी होती है और भी बहुत सारे टाइप के अंतर होते हैं। तो इस वजह से अलग-अलग वनस्पतियां भी पाई जाती हैं। और जो वनस्पति वाले जो क्षेत्र हैं अलग-अलग जगह को, उनको हम अलग-अलग प्रकार से पढ़ते हैं। जैसे सदाबहार वन, पतझड़ी वन, भूमध्य सागरीय वन, कोणधारी यानी टैगा वन, घास के मैदान, मरुस्थलीय वन, इनके रूपों में हम इनको पढ़ते हैं। और इस चैप्टर के अंदर हम इन्हीं के बारे में बात करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। सदाबहार वनों को उनके भौगोलिक आधार पर कितने प्रकार में वर्गीकृत किया जाता है? सदाबहार वनों को उनके भौगोलिक आधार पर कितने प्रकार में वर्गीकृत किया जाता है? तो इसका आंसर क्या होगा? दो भागों में वर्गीकृत किया जाता है। कौन कौन से? शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन और उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन और उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। ठीक है, तो जैसे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन की बात करें तो ये कहाँ से कहाँ तक पाए जाते हैं? ये भूमध्य रेखा के आसपास पाए जाते हैं। ये अत्यधिक गर्म होते हैं, अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में ये होते हैं। यहाँ जो वर्षा होती है वह कैसी वर्षा होती है? संवहनीय वर्षा होती है। कैसी वर्षा होती है? संवहनीय वर्षा होती है। और सदाबहार वन क्यों कहा जाता है? सबसे मेन बात, सदाबहार वन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें अलग-अलग टाइप के बहुत वृक्ष पाए जाते हैं। कोई अपने पत्ते कभी झड़ाता है, किसी के पत्ते कभी झड़ते हैं, तो ऐसी स्थिति में वो हमेशा हरा भरा ही दिखाई देता है। और फिर इसमें सर्वाधिक लताएं पाई जाती हैं इस प्रकार के जंगलों में। मतलब वृक्षों पे सबसे ज्यादा जो लताएं जिस वन क्षेत्र में पाई जाती हैं वो सदाबहार वन है। तो इस वजह से हमेशा सदा हमेशा हरा भरा दिखाई देता है। इस वजह से इसको क्या कहा जाता है? सदाबहार वन कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन भूमध्य रेखा से कितने अक्षांश तक पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन भूमध्य रेखा से कितने अक्षांश तक पाए जाते हैं? तो कितने अक्षांश तक पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं दस डिग्री उत्तर व दस डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक।
आपके भूमध्य रेखा जो है, विषुवतीय रेखा जो है, उसे 10 डिग्री उत्तर अक्षांश और 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक ये वन पाए जाते हैं। और जब हम इनकी बात करें तो इसका एग्जाम्पल अगर दें तो कौन से जंगल हैं? जो अमेजन के जंगल हैं, है ना, जिसको क्या बोलते हैं, पृथ्वी के फेफड़े भी कहा जाता है। और ब्राजील में इन्हें क्या कहा जाता है? सेल्वा कहा जाता है, है ना। तो ये क्या है? ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है। और इसमें सबसे ज्यादा जो जीव पाए जाते हैं वो कैसे जीव पाए जाते हैं? वृक्ष पर रहने वाले। क्यों? क्योंकि जो इसकी पृथ्वी होती है वहाँ जहाँ धरती होती है वहाँ पे सूर्य की रोशनी भी नहीं पहुँचती, वो इतने घने होते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो वृक्षों पे रहने वाले जो जीव हैं वो ही ज़्यादा मात्रा में यहाँ पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस प्रकार के सदाबहार वनों में आबनूस, महोगनी व रोजवुड जैसे कठोर लकड़ी के वृक्ष पाए जाते हैं? किस प्रकार के सदाबहार वनों में आबनूस, महोगनी व रोजवुड जैसे कठोर लकड़ी के वृक्ष पाए जाते हैं? तो किस प्रकार के वनों में पाए जाएंगे? वो हैं आपके उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। कौन से? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में पाए जाते हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व के सबसे बड़े सांप की प्रजाति कहाँ पाई जाती है? विश्व के सबसे बड़े सांप की प्रजाति कहाँ पाई जाती है? तो देखिए, जो विश्व की सबसे बड़ा सांप कौन सा है? पहली बात तो एनाकोंडा, ठीक है, जो बहुत बड़ा होता है। और ये कहाँ पाया जाता है? दक्षिणी अमेरिका के वनों में। दक्षिणी अमेरिका के वनों में पाया जाता है ये, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महाद्वीपों के पूर्वी किनारों पर, महाद्वीपों के पूर्वी किनारों पर दक्षिणी पूर्वी अमेरिका है, दक्षिणी पूर्वी ब्राजील है, दक्षिणी चीन है, है ना। इसमें किस प्रकार के सदाबहार वन पाए जाते हैं? इसमें किस प्रकार के सदाबहार वन पाए जाते हैं? तो कैसे पाए जाते हैं? शीतोष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं यहाँ पे। कैसे वन पाए जाते हैं? शीतोष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस प्रकार के सदाबहार वनों में यूकेलिप्टस तथा चीड़ जैसे वृक्ष अधिक पाए जाते हैं? किस प्रकार के सदाबहार वनों में यूकेलिप्टस तथा चीड़ जैसे वृक्ष अधिक पाए जाते हैं? तो किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? वो होते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वनों में। शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वनों में यूकेलिप्टस तथा चीड़ जैसे वृक्ष अधिक पाए जाते हैं। ठीक है, और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पतझड़ी वनों को उनके भौगोलिक आधार पर कितने प्रकार में वर्गीकृत किया जाता है? पतझड़ी वनों को उनके भौगोलिक आधार पर कितने प्रकार में वर्गीकृत किया जाता है? तो इसका क्या आंसर है? इसके आंसर है दो भागों में विभक्त किया जाता है। एक तो शीतोष्ण कटिबंधीय पतझड़ी वन होता है और दूसरा उष्ण कटिबंधीय मानसूनी वन होता है। पहला कौन सा है? शीतोष्ण कटिबंधीय पतझड़ी वन और दूसरा है उष्ण कटिबंधीय मानसूनी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिणी तथा दक्षिणी पूर्वी एशिया, दक्षिणी चीन, पश्चिमी द्वीप समूह, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, पूर्वी अफ्रीका व ब्राजील के तटीय क्षेत्रों में किस प्रकार के पतझड़ी वन पाए जाते हैं? तो किस प्रकार के पतझड़ी वन पाए जाते हैं? उष्ण कटिबंधीय पतझड़ी वन पाए जाते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं? पर्णपाती वन भी कहते हैं। ठीक है, ये क्या है? शुष्क मौसम में जो जल संरक्षण हेतु ये क्या करते हैं? छह से आठ सप्ताह तक के लिए अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं। इसमें जो वृक्ष वगैरह होते हैं, जो पौधे होते हैं, वो क्या करते हैं? छह से आठ सप्ताह के लिए, यानी करीबन डेढ़ से दो माह के लिए इनकी जो पत्तियाँ हैं वो गिर जाती हैं शुष्क मौसम में। इससे क्यों गिराती हैं? ताकि वो अपना जल को सुरक्षित रख सके। जब आप साइंस में देखेंगे तो स्टोमेटा होता है जिसकी वजह से जल निकास हो जाता है पत्तियों का, तो उसको रोकने के लिए पत्तियों को झड़ा देते हैं, है ना। तो इससे क्या होगा, वहाँ पे पतझड़ का मौसम दिखाई देता है। यहाँ पे किस टाइप के पेड़ पाए जाते हैं? नीम है, शीशम है, महुआ, जामुन, साल और सागवान के वृक्ष यहाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। और फर्नीचर के लिए आपको पता होगा सागवान की लकड़ी बहुत अच्छी मानी जाती है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। न्यूजीलैंड, चिली, उत्तरी पूर्वी अमेरिका तथा पश्चिमी यूरोप के तटीय भागों में किस प्रकार के पतझड़ी वन पाए जाते हैं? न्यूजीलैंड, चिली, उत्तरी पूर्वी अमेरिका तथा पश्चिमी यूरोप के तटीय भागों में किस प्रकार के पतझड़ी वन पाए जाते हैं? तो किस प्रकार के पाए जाते हैं? शीतोष्ण कटिबंधीय पतझड़ी वन। कौन से? शीतोष्ण कटिबंधीय पतझड़ी वन यहाँ पाए जाते हैं। ठीक है, और दूसरी बात, यहाँ जो आपके उष्ण कटिबंधीय पतझड़ी वन थे उसमें कैसे कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं? हाथी, घोड़ा, गेंडा, जंगली भैंसा, बाघ, शेर, लंगूर और बंदर। लेकिन जब आप शीतोष्ण कटिबंधीय पतझड़ी वन की बात करते हैं तो यहाँ कौन कौन से पाए जाते हैं? यहाँ भेड़िया, हिरण, लोमड़ी जैसे प्रमुख जानवर यहाँ पाए जाते हैं। दूसरा, ये उच्च अक्षांश में शीतोष्ण पतझड़ी वन पाए जाते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भूमध्य सागरीय वन कहाँ पाए जाते हैं? भूमध्य सागरीय वन कहाँ पाए जाते हैं? तो कहाँ पाए जाते हैं? महाद्वीपों के पश्चिम तथा दक्षिणी पश्चिम किनारों पर दोनों गोलार्धों में 30 डिग्री से 40 डिग्री अक्षांशों के मध्य। दोनों गोलार्ध कौन से? उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। विषुवतीय रेखा से हमारा पृथ्वी को दो भागों में बांटा गया है ना, उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध। तो कहाँ पे 30 डिग्री से 40 डिग्री तक अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में ये पाए जाते हैं, महाद्वीपों के पश्चिम तथा दक्षिण पश्चिम किनारों पर। ठीक है, और इस प्रकार के वनस्पति भूमध्य सागर के निकट क्षेत्रों में होती है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? भूमध्य सागरीय कहा जाता है।
और पश्चिमी एशिया है, उत्तरी अफ्रीका है, दक्षिणी यूरोप में भूमध्य सागर के किनारों पर, पश्चिमी यूएस यूएस में कैलिफोर्निया है, दक्षिण अफ्रीका के दक्षिणी पश्चिम भाग में, दक्षिण अमेरिका के मध्य चिली में, दक्षिणी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया में, इन प्रदेशों में क्या होता है? इन प्रदेशों में शुष्क एवं शीतकाल में वर्षा होती है। शुष्क एवं शीतकाल में भी वर्षा होती है। तो यहाँ पे कौन से वन पाए जाते हैं? भूमध्य सागरीय वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व का फलोद्यान किसे कहा जाता है? विश्व का फलोद्यान किसे कहा जाता है? तो विश्व का फलोद्यान किसे कहा जाता है? भूमध्य सागरीय वनों को कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है विश्व में जैतून हुए, अंगूर, संतरा, अंजीर, नींबू वर्गीय जो रसदार फल हैं, उनकी सर्वाधिक कृषि इसी क्षेत्र में होती है। क्या होती है? जैतून, अंगूर, संतरा, अंजीर, नींबू वर्गीय रसदार फलों की सर्वाधिक कृषि इस क्षेत्र में होती है। इस वजह से इसको विश्व का फलोद्यान कहा जाता है। ये आप क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है तो इसको आप याद रखिएगा। और यहाँ पे बहुत फेमस जो है कंगारू बहुत मात्रा में इन जगहों पे मिलता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रूस में सर्वाधिक किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? रूस जो आपका देश है उसमें किस प्रकार के वन सर्वाधिक पाए जाते हैं? तो उसमें सर्वाधिक पाए जाते हैं कोणधारी वन। कोणधारी वन जो होते हैं वो सबसे ज्यादा इसमें पाए जाते हैं। उत्तरी गोलार्ध के जो पचास डिग्री से सत्तर डिग्री अक्षांश का जो एरिया है, उत्तरी गोलार्ध में पचास डिग्री से सत्तर डिग्री के अक्षांश का जो एरिया है, वहां पर ये उत्तर अमेरिका तथा यूरेशिया के बहुत सारे हिस्से में ये पाए जाते हैं। ठीक है, दक्षिणी गोलार्ध में ये नहीं पाए जाते। क्यों नहीं पाए जाते? क्योंकि वहां पर तो पृथ्वी ही नहीं है, वहां पे मतलब धरती का वो हिस्सा ही नहीं है, मतलब ठोस धरती या महाद्वीप है ही नहीं, है ना। तो वहाँ जलीय भाग है, जलीय स्रोत हैं, समुद्र है, तो वहां पर ये नहीं पाए जाते। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टैगा वन किस प्रकार के वनों को कहा जाता है? टैगा वन किस प्रकार के वनों को कहा जाता है? देखिए टैगा वन किसको कहा जाता है? कोणधारी वनों को ही टैगा वन कहा जाता है कनाडा के अंदर। कहाँ पे? कनाडा के अंदर। दूसरा, ये सदाबहार वन भी होते हैं। क्यों होते हैं ये सदाबहार वन? क्योंकि इनकी जो पत्तियां हैं वो बहुत नुकीली होती हैं और लकड़ी बहुत मुलायम होती है, और इस वजह से ये हमेशा हरे भरे रहते हैं। लेकिन और वो क्यों रहते हैं? क्योंकि ताकि ज़्यादा मात्रा अगर जल की इसके अंदर चली जाती है तो वृक्ष गल जाते हैं, तो उससे बचने के लिए इनकी जो पत्तियां हैं वो बहुत नुकीली और छोटी होती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देवदार, चीड़, लार्च, स्प्रूस, पाइन, बर्च, फर जैसे वृक्ष किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? देवदार, चीड़, लार्च, स्प्रूस, पाइन, बर्च, फर जैसे वृक्ष किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? तो किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? कोणधारी वनों में ये वृक्ष पाए जाते हैं। आपकी कागज बनाने की जो लुगदी है, माचिस जो आती है, पैकिंग बनाने के जो डिब्बे जो आपकी जिस लकड़ी के बनते हैं, ये सारे कहाँ से, इनका रॉ मटेरियल इन वनों से बहुत आसानी से मिल जाता है। यहाँ पे मोस्टली कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं? बारहसिंगा है, लोमड़ी है और ध्रुवीय भालू इन क्षेत्रों में पाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। विश्व के सबसे बड़े घास के मैदान, विश्व के सबसे बड़े घास के मैदान जो कि अफ्रीका में है, किस प्रकार के घास के मैदान हैं? विश्व के जो सबसे बड़े घास के मैदान हैं अफ्रीका के, वो किस प्रकार के घास के मैदान है? पहले तो आपको ये याद होना चाहिए कि विश्व के सबसे बड़े घास के मैदान कौन से हैं, तो वो है सवाना घास के मैदान। कौन से हैं? सवाना घास के मैदान हैं। और वो कहाँ है? अफ्रीका के अंदर है। तो वो किस प्रकार के घास के मैदान हैं? तो वो हैं आपके उष्णकटिबंधीय घास के मैदान। ठीक है, आपके जो सवाना घास के मैदान हैं वो कैसे हैं? उष्णकटिबंधीय घास के मैदान हैं। भूमध्य रेखा के जो दोनों ओर उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जो फैले हुए हैं वो क्या है? वो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान हैं। यहाँ निम्न और मध्य वर्षा होती है, है ना, निम्न मध्यम वर्षा वाले क्षेत्र हैं ये। यहाँ दो से चार मीटर तक की ऊंचाई इनकी होती है सामान्य तौर पे, दो से चार मीटर तक की ऊंचाई इन घास की हो सकती है। दो से चार मीटर का मतलब हो गया आपका छह से बारह फीट तक के अप्रोक्स, है ना, ये काफी ऊंचाई होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को ब्राजील में क्या कहा जाता है? उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को ब्राजील में क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है आपको पता है? उसको कहा जाता है कंपोज वेनेजुएला में, कंपोज कहा जाता है ब्राजील में। और वेनेजुएला में क्या कहा जाता है? लाओस कहा जाता है। इस बात को याद रखिएगा, जो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है उसको ब्राजील में क्या कहा जाता है? कंपोज। और वेनेजुएला में इसको क्या कहा जाता है? लाओस कहा जाता है। चलिए, और इसमें जो मुख्यतः जानवर कौन से पाए जाते हैं? इसमें हिरण, तेंदुआ, हाथी, जेबरा, जिराफ आदि पाए जाते हैं, क्योंकि ये खुले मैदानी भाग है तो यहाँ पर ऐसे ही जीव पाए जाते हैं। हिरण, तेंदुआ, हाथी, जेबरा, जिराफ आदि यहाँ बहुतायत मात्रा में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Oak, pine, elm, maple, birch, aspen जैसे वृक्ष किस प्रकार के घास के मैदानों में पाए जाते हैं? Oak, pine, elm, maple, birch, aspen जैसे वृक्ष किस प्रकार के घास के मैदानों में पाए जाते हैं? तो किस प्रकार के पाए जाते हैं? शीतोष्ण घास के मैदानों में ये पाए जाते हैं।
शीतोष्ण घास के मैदान जहाँ छोटी व पौष्टिक घास पाई जाती है, है ना। और मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों और महाद्वीपों के भीतरी हिस्सों में भी ये क्षेत्र काफी होता है। यहाँ पर क्या होता है, शाकाहारी जीव बहुत ज्यादा मिलते हैं। हिरण, बाइसन, एंटीलोप, जंगली भैंस, खरगोश, जेबरा, गाय, ये सभी यहाँ पाए जाते हैं। शेर, भेड़िए, लोमड़ी, बाज और अनेक प्रकार की चिड़िया और बिलों में रहने वाले जीव भी यहाँ पाए जाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। स्टेपी किस प्रकार के घास के मैदानों को कहा जाता है? स्टेपी किस प्रकार के घास के मैदानों को कहा जाता है? तो स्टेपी जो है वो देखिए, स्टेपी जो घास के मैदान है उनको शीतोष्ण घास के मैदानों को कहा जाता है। और दूसरा ये कहाँ है? यूरेशिया के मध्यवर्ती भाग में बहुत ज़्यादा है। यूरेशिया के जो मध्यवर्ती भाग में ये बहुत ज़्यादा है शीतोष्ण घास के मैदान, यहाँ पर इनको स्टेपी कहा जाता है। अर्जेंटीना में इन्हीं को पंपास कहा जाता है। उत्तरी अमेरिका में इसको प्रेरी कहते हैं। दक्षिण अफ्रीका में इसको वेल्ड कहा जाता है और ऑस्ट्रेलिया में इसको डाउन्स कहते हैं, है ना। और इस चीज़ को आप इससे देख सकते हैं, देखिए प्रेरी आपका हो गया, कंपोज हो गया, देखिए प्रेरी, कंपोज, पंपास, लानोस, सवाना, ये लाओस है, है ना। वेल्ड, स्टेपी, डाउन्स, ये सभी क्या है? ये सभी घास के मैदान हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मरुद्भिद किसे कहा जाता है? मरुद्भिद किसे कहा जाता है? तो देखिए मरुद्भिद किसे कहा जाता है? मरुस्थल की जो वनस्पति होती है उसको क्या कहा जाएगा? मरुद्भिद कहा जाता है। और उष्णकटिबंधीय जो मरुस्थली वन है महाद्वीपों के जो पश्चिम भाग में 20 डिग्री से 30 डिग्री के अक्षांशों के मध्य ये पाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए। नागफनी, कैक्टस, खैर, बबूल, कीकर, खेजड़ी जैसे वृक्ष किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? नागफनी, कैक्टस, खैर, बबूल, कीकर, खेजड़ी जैसे वृक्ष किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? तो इनसे हम सभी परिचित हैं। ये उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय वन क्षेत्र हैं जिनमें ये पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय वन क्षेत्रों में ये पाए जाते हैं, ठीक है। और इनका जो ये कहाँ ऐसी जगह पे पाए जाते हैं जहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, वर्षा बहुत कम होती है, 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, वनस्पति की जो ऊंचाई है वो भी कम होती है, पत्तियां छोटी होती हैं और मोटी भी होती हैं, जड़ें पानी लेने की वजह से गहरी होती हैं, क्योंकि इनका जो आ, क्या बोलते हैं मरुभूमि का जो सॉरी जो पृथ्वी का जो गहराई में जो जल होता है वो बहुत ज़्यादा निम्न होता है, बहुत नीचाई पे होता है। इसकी वजह से जो यहाँ पे वृक्ष होते हैं उनकी जो जड़ें हैं बहुत गहरी हुआ करती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय वनों के उदाहरण हैं। उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय वनों के उदाहरण देखिए, सहारा उत्तर अफ्रीका में पाया जाए है, कालाहारी जो रेगिस्तान है वो कहाँ पे है? दक्षिण अफ्रीका में है। कैलिफोर्निया, एरिजोना और मैक्सिको ये कहाँ है? उत्तर अमेरिका में है। अटाकामा जो विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल भी है वो कहाँ पे है? दक्षिण अमेरिका में है। अरब दक्षिण पश्चिम एशिया में और थार भारत पाकिस्तान का जो बहुत बड़ा हिस्सा है वो आपका रेगिस्तान है, थार का रेगिस्तान। तो ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? ये हैं उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय वनों के क्षेत्र हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शीत मरुस्थलीय वनों किस क्षेत्र में सर्वाधिक हैं? शीत मरुस्थलीय वन किस क्षेत्र में सर्वाधिक हैं? तो किस क्षेत्र में है? एशिया, यूरोप व उत्तरी अमेरिका के ध्रुवीय क्षेत्रों में बहुत ज्यादा है। तो एशिया, यूरोप व उत्तरी अमेरिका के ध्रुवीय क्षेत्रों में। तो इसको एक मैप से छोटा सा देखते हैं। देखिए गर्म मरुस्थल आपके दिखाई दे रहे हैं, अटाकामा है, है ना, ये आपका अटाकामा हो गया, ये आपका मोजेव हो गया, ग्रेट बेसिन यहाँ पे हो गया आपका, ये गोबी मरुस्थल जो आपके ठंडा मरुस्थल है, है ना, ये आपका कौन सा मरुस्थल है? ये आपका अरब का मरुस्थल है, ये आपका सहारा का मरुस्थल है, कालाहारी मरुस्थल, ये आपका नाबिम का मरुस्थल, ये आपका छोटा सा जो भारत पाकिस्तान के हिस्से में आता है वो थार का मरुस्थल, ये ऑस्ट्रेलियाई मरुस्थल। तो ये सभी मरुस्थलों के डोनेट किया गया है। चलिए डिनोट किया गया है। नेक्स्ट देखिए, वृक्ष मेला कहाँ और किसकी स्मृति में मनाया जाता है? वृक्ष मेला कहाँ और किसकी स्मृति में मनाया जाता है? देखिए यहाँ से जो क्वेश्चन आते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और ये बहुत ज़्यादा रिपीट भी होते हैं, तो इनको ध्यान से देखिएगा। वृक्ष मेला विश्व में एक ही जगह मनाया जाता है, खेजड़ली आंदोलन के बलिदान की स्मृति में मनाया जाता है। एक तो ये कहाँ पे मनाया जाता है? खेजड़ली आंदोलन की बलिदान की स्मृति में मृग उपवन में मनाया जाता है। मृग उपवन एक जगह का नाम है जो गांव खेजड़ली में है और ये जोधपुर राजस्थान के अंदर आता है। कहाँ पे आता है ये? जोधपुर राजस्थान के अंदर आता है। अमृता देवी बिश्नोई एक स्त्री हुई थी जिन महि, इन महिला की नेतृत्व में 1730 ईस्वी में तीन सौ तिरसठ लोगों ने पेड़ों के लिपटकर अपने बलिदान दिया था उनको बचाने के लिए। अमृता देवी बिश्नोई इनके नेतृत्व में ये आंदोलन हुआ था, खेजड़ली आंदोलन, और इसमें तीन सौ तिरसठ लोगों ने अपनी जान दी थी 1730 ईस्वी में, है ना। तो इन्हीं की बलिदान की स्मृति में यहाँ पे जो एक क्षेत्र को नाम दिया गया मृग उपवन के नाम से, और ये कहाँ पे है ये स्थान? गांव खे, गांव खेजड़ली में है जो जोधपुर राजस्थान के अंदर आता है, और इसी उपलक्ष्य में यहाँ पे वृक्ष मेला लगाया जाता है हर साल, और खेजड़ली आंदोलन की स्मृति में ये वृक्ष मेला भरता है। चलिए नेक्स्ट देखें।
राजस्थान के किस गांव में बेटी के जन्म पर 111 वृक्ष लगाने की परंपरा स्थापित की गई है? राजस्थान के किस गांव में बेटी के जन्म पर 111 वृक्ष लगाने की परंपरा स्थापित की गई है? तो कौन सा गांव है ये? पीपलांत्री गांव है राजसमंद के अंदर। यहाँ पर जो बेटी है उसके जन्म पर जो 111 वृक्ष लगाने की परंपरा है और किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसके नाम पे भी जो वृक्ष लगाया जाता है उसकी रेगुलर पूजा भी की जाती है। ठीक है, दूसरा आपका जो ये था वृक्ष मेला था, वृक्ष मेला कब भरता है? भाद्रपद में शुक्ल पक्ष दशमी को ये लगाया जाता है। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की दशमी को वृक्ष मेला लगता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चिपको आंदोलन किसके नेतृत्व में हुआ? चिपको आंदोलन किसके नेतृत्व में हुआ? तो किसके नेतृत्व में हुआ? गौरा देवी। देखिए ये गौरा देवी हैं। और अब आप बोलेंगे सुंदरलाल बहुगुणा जो हैं इनकी तस्वीर यहाँ क्यों दिखाई है? तो इसमें क्या है, उत्तराखंड में उन्नीस सौ बहत्तर में गांव की महिलाओं द्वारा वृक्ष से चिपक कर पेड़ कटने का विरोध किया गया था, जिसका नेतृत्व जो किया था गौरा देवी ने किया था। और इस आंदोलन में बहुत अहम भूमिका जो निभाई थी सुंदरलाल बहुगुणा ने जो बताई थी। और ये एक पर्यावरणविद थे, ठीक है, ये पर्यावरणविद थे सुंदरलाल बहुगुणा, बहुत फेमस भी रहे हैं। तो इन्हों ये भी इस आंदोलन से जुड़े हुए थे। तो ये इन्होंने इसका नेतृत्व किया था और ये एक शख्सियत थी जो उस वक्त इस आंदोलन से जुड़ी थी। तो इन दोनों का ही नाम इस चिपको आंदोलन के मैटर में इम्पोर्टेंट है। ये उत्तराखंड में उन्नीस सौ बहत्तर में गांव की महिलाओं द्वारा किया गया था वृक्ष से बचाने के लिए। नेक्स्ट देखिए, अप्पिको आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? अप्पिको आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? अप्पिको जो आंदोलन है वो कैसे संबंधित है? कर्नाटक राज्य से संबंधित है। कर्नाटक राज्य के सिरसी जिले में क्या हुआ था? सितंबर उन्नीस सौ तिरासी में सलकानी वन क्षेत्र, सितंबर उन्नीस सौ तिरासी में सलकानी वन क्षेत्र में वृक्ष काटने का विरोध किया गया था। और इसमें क्या किया गया था? लोगों ने बाहों में भरना, अप्पिको का अर्थ होता है बाहों में भरना, तो लोगों ने वृक्षों को कटने से बचाने के लिए जो आंदोलन छेड़ा था उसको अप्पिको आंदोलन कहते हैं। और ये कर्नाटक राज्य के सिरसी जिले में हुआ था सितंबर उन्नीस सौ तिरासी में, है ना, सलकानी वन क्षेत्र में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाल आंकड़ा किताब यानी रेड डाटा बुक, लाल आंकड़ा किताब यानी रेड डाटा बुक किसके द्वारा बनाई जाती है? किसके द्वारा बनाई जाती है? तो किसके द्वारा बनाई जाती है? ये बनाई जाती है आईयूसीएन के द्वारा, यानी International Union for Conservation of Nature. IUCN जो होता है इसमें जो संकटग्रस्त प्रजातियां हैं, एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, उनके बारे में डाटा कलेक्ट करता है कि ये प्रजातियाँ हैं, ये अब एंडेंजर्ड स्टेटस में हैं, इनकी विलुप्त होने के कगार पे हैं या होने की संभावना है, तो उनको रिजर्व कंजर्व करने के लिए ताकि वो सुरक्षित रह सके, इसके लिए वो उनका डाटा कलेक्ट करती है, है ना। और उसको कहाँ लिखा जाता है? रेड डाटा बुक में लिखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अनावृष्टि का क्या अभिप्राय है? देखिए अनावृष्टि एक शाब्दिक अर्थ है और उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अनावृष्टि क्या होती है? न्यून वर्षा को हम अनावृष्टि कहते हैं। अनावृष्टि का क्या अभिप्राय है? न्यून वर्षा यानी कम वर्षा होना अनावृष्टि होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वनोन्मूलन किसे कहा जाता है? वनोन्मूलन किसे कहा जाता है? डिफॉरेस्टेशन यानी, है ना। इसका मतलब क्या हुआ? वनों के जैविक संपदा का ह्रास, वनों के जैविक संपदा का ह्रास। वनोन्मूलन का अर्थ केवल ये नहीं है कि पेड़ काटना, केवल पेड़ काटना नहीं है, और भी अगर किसी भी जीव को, यानी वन में रहने वाले अगर किन्हीं जीवों को भी अगर आप नुकसान पहुंचाते हैं तो वो भी वनोन्मूलन की अंतर्गत आता है। तो इन चीज को आपको समझना चाहिए। तो वनों के जैविक संपदा का अगर ह्रास होता है तो वो क्या कहलाता है? वनोन्मूलन कहा जाता है। तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर होता है समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।